नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Yogesh Maharia एक बार पुनः आपके सामने हाजिर हूँ संविधान की कक्षा लेकर। आइए आज हम बात करते हैं संविधान के प्रकारों के बारे में। आज हम बात करेंगे कि संविधान के कितने प्रकार होते हैं। ये हमारा हेडिंग हो गया संविधान। इससे पहले कल हम संविधान की सामान्य जानकारी की बात कर चुके थे। तो देखिए संविधान के प्रकार। संविधान दो प्रकार का होता है। संविधान कितने प्रकार का होता है? संविधान दो प्रकार का होता है। अब संविधान के दो प्रकार कौन-कौन से हैं, यही मैं सामने आगे लिख देता हूँ। यदि हम बात करें संविधान का पहला प्रकार, तो हम लिखित संविधान। संविधान का पहला प्रकार कौन सा है? लिखित संविधान। नंबर दो, दूसरा है अलिखित संविधान। जी हाँ, अलिखित संविधान। संविधान के दो प्रकार होते हैं, पहला होता है लिखित संविधान और दूसरा होता है अलिखित संविधान। ठीक है, मौखिक संविधान नहीं होता है। अमूमन बच्चा यही समझता है जब क्लास में पढ़ता है लिखित तो दूसरा मौखिक होगा। जी नहीं, लिखित और अलिखित संविधान के दो प्रकार होते हैं। देखिए लिखित संविधान क्या होता है, इसके बारे में हम थोड़ा जानेंगे। लिखित संविधान, इसकी एक सर्वमान्य परिभाषा मैं बोर्ड पर लिख रहा हूँ, उसकी डेफिनेशन के आधार पर हम निर्धारित करेंगे कि लिखित संविधान में कौन-कौन सी विशेषताएं होनी चाहिए। देखिए, ऐसा संविधान जो निर्धारित समय में संविधान सभा द्वारा संहिता के रूप में लिखा गया हो।
किसके रूप में लिखा गया हो? संहिता के रूप में लिखा गया हो, वो क्या कहलाएगा? वो लिखित संविधान कहलाएगा। अब देखिए इसमें कुछ विशेषताएं हैं जिनको हम अंडरलाइन करने वाले हैं। देखिए सबसे पहले निर्धारित समय, नंबर दो संविधान सभा, नंबर तीन संहिता के रूप में। मैंने यहाँ पर तीन शब्दों को अंडरलाइन किया है, गौर से देखिए, निर्धारित समय, संविधान सभा, संहिता के रूप में। अब निर्धारित समय में ऐसा संविधान जो निर्धारित समय में संविधान सभा द्वारा संहिता के रूप में लिखा गया हो, लिखित संविधान कहलाता है। पहली विशेषता निर्धारित समय में। देखिए हम कोई भी काम करते हैं, यदि वो एक निर्धारित समय में पूरा नहीं होता है तो कभी भी वो कार्य अपने उद्देश्य को प्राप्त नहीं कर पाता है। ऐसे ही एक संविधान अगर एक निश्चित समय अवधि में नहीं लिखा जाएगा तो कभी भी वो अपने उद्देश्यों को प्राप्त नहीं कर पाएगा। एक सामान्य उदाहरण लेते हैं, हम कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं और कंपटीशन की तैयारी करते करते हमारी एग्ज़ाम डेट आ गई और हमारा सिलेबस ही पूर्ण नहीं हुआ, तो क्या हम अपने, अपने उद्देश्य को प्राप्त कर पाएंगे? जी नहीं, नहीं कर पाएंगे। इसी प्रकार यदि कोई संविधान एक निश्चित समय में पूरा नहीं होगा तो वह अपने उद्देश्य को प्राप्त नहीं कर पाएगा। तो हमारा भारतीय संविधान यदि हम बात करें तो भारतीय संविधान दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन में बनकर तैयार हो गया। अब हम यहाँ भारतीय संविधान की बात की तो भारतीय संविधान कितने दिन बना? दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन, एक निश्चित समय सीमा में बन गया। यदि भारतीय संविधान आज तक भारतीय संविधान का निर्माण पूरा नहीं होता तो क्या हमारे यहाँ वर्तमान में जैसे शासन व्यवस्थाएं हैं, जिस प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चर है, जितनी भी हमारे जो संविधान के अनुसार सभी संस्थाएं स्थापित हैं, क्या हो पाती? नहीं हो पाती। आपके सामने प्रत्यक्ष उदाहरण है। इसीलिए कोई भी कार्य हो वो एक निश्चित समय में पूरा होना जरूरी है। दूसरा पॉइंट जो आपके सामने दूसरी विशेषता है वो है संविधान सभा। जी, हम अलग-अलग देशों में बात करें तो अलग-अलग नामों से हम संविधान सभा को जानते हैं। इंग्लिश में कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली कहते हैं। हम अलग-अलग देशों में जाएंगे तो वहाँ की रीजनल लैंग्वेज में अलग-अलग नाम आपके इसको देखने को मिलेंगे, लेकिन भारत में हम इसे संविधान सभा कहते हैं। देखिए, संविधान सभा का होना इसलिए आवश्यक है क्योंकि संविधान सभा में हम कहें एक निश्चित लोगों का समूह हो सकता है जिसमें सभी वर्गों के लोगों का समान प्रतिनिधित्व होगा और वे सभी अपनी बात रख सकेंगे ताकि सभी की बातों को सुनकर संविधान का निर्माण किया जा सके। अब ऐसा तो है नहीं कि अगर मैं, मुझे कहा जाए कि आप संविधान लिखिए तो मैं सिर्फ अपने फ़ायदे की बातें ही लिखूंगा उसमें।
बेसिक सी बात है, अगर आप किसी डॉक्टर से कहोगे तो वो कहेगा ट्रीटमेंट फ्री होना चाहिए, ये होना चाहिए, या इस पर पैसा लगना चाहिए। एक वकील होता है तो अपने सेक्टर की बात बता सकता है, एक किसान होता है वो अपने सेक्टर की बात बताएगा। तो सभी जितने भी हमारे यहाँ जो क्षेत्र हैं उन सभी के जितनी भी जो चीज़ें हैं उनको हम संविधान सभा में लोग अपने अपने सेक्टर के बैठते हैं। हमारे यहाँ पे आपको पता है संविधान सभा का गठन हुआ और हमारे यहाँ पे संविधान सभा के सदस्यों द्वारा संविधान का निर्माण किया गया था। तो यही हम बात करेंगे कि संविधान सभा का गठन हमारे यहाँ भारत में संविधान सभा का गठन किसके द्वारा किया गया या किसके आधार पे हुआ। तो संविधान सभा का गठन हमारे यहाँ किसके आधार पे हुआ था? कैबिनेट मिशन के आधार पर। भारतीय संविधान का निर्माण किसने किया? संविधान सभा ने। और संविधान सभा का गठन किसके आधार पे हुआ? कैबिनेट मिशन के आधार पे। कैबिनेट मिशन भारत कब आया था? 24 मार्च 1946 को। कब आया था? 24 मार्च 1946 को। कैबिनेट मिशन में कितने सदस्य थे? तीन सदस्य थे। कितने सदस्य थे दोस्तों? तीन सदस्य थे। सबसे पहले कौन थे? Patrick Lawrence. कौन थे? Patrick Lawrence. नंबर दो <clears throat> ए बी अलेक्जेंडर। और तीसरे थे स्टैफोर्ड क्रिप्स। आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, पहले अभी अलेक्जेंडर, फिर पैट्रिक लॉरेंस, फिर स्टैफोर्ड क्रिप्स। अब देखिए ये तीन सदस्य था। हमारे एग्जाम में बार-बार यहाँ से सवाल बनता है, कैबिनेट संविधान सभा गठन किसके आधार पे हुआ? कैबिनेट मिशन के आधार पे। कैबिनेट मिशन भारत कब आया? 24 मार्च 1946 को। कैबिनेट मिशन में कितने सदस्य थे? 1 2 3 4, कितने थे? तीन सदस्य। कैबिनेट मिशन में कौन-कौन से सदस्य थे? पैट्रिक लॉरेंस, अभी अलेक्जेंडर, स्टैफोर्ड क्रिप्स, उपरोक्त सभी। यहाँ कोई भी एक नाम अन्य दे देते हैं और पूछते हैं निम्न में से कौन जो है कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था। समझ में आ रहा है? ठीक है, आगे बात करते हैं। देखो इसको याद करने की एक ट्रिक भी है। अगर मैं आपसे कहूँ कि इसको अगर आप याद करना चाहते हैं तो आप याद कर सकते हैं एलक। ठीक है, अलेक्जेंडर, लॉरेंस, क्रिप्स। ठीक है, अब हम आगे बात करते हैं संहिता के रूप में। संहिता के रूप में यानी कि इसका जो अर्थ होता है वो यह है कि क्रमबद्ध रूप में, कैसे? कि क्रमबद्ध रूप से या क्रमबद्ध तरीके से, या मैं कहूँ सिस्टमेटिक फॉर्मेट में संविधान लिखा हुआ होना चाहिए। देखिए, यदि कोई भी विषय वस्तु क्रमबद्ध तरीके से नहीं लिखी गई होगी, सिस्टमेटिक फॉर्मेट में नहीं लिखी हो गई होगी, तब तक उसे समझने में और पढ़ने में आसानी नहीं होगी, हमें असुविधा का सामना करना पड़ेगा। यदि कोई भी विषय वस्तु एक सिस्टमेटिक फॉर्मेट में लिखी हुई है तो उसे हमें पढ़ने में, समझने में बहुत ही आसानी होती है। या हम बात करें, हमारे घर में भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, अगर जो हम कहें जो वस्तु जहाँ होनी चाहिए अगर वहीं है तो हमें क्या होती है, आसानी होती है। मान लीजिए आप बाथरूम में स्नान करने गए और आपको वहाँ साबुन की आवश्यकता है, वहाँ साबुन है ही नहीं, तो क्या हुआ, आपको असुविधा का सामना करना पड़ा। आप किचन में चाय बनाने गए, वहाँ चाय पत्ती ही नहीं है, चाय पत्ती दूसरे रूम में है, तो आपको क्या हुआ, असुविधा का सामना करना पड़ेगा। इससे भी अच्छा उदाहरण हम ले सकते हैं कि हमारा जो संविधान है वो एक सिस्टमेटिक तरीके से, क्रमबद्ध तरीके से लिखा गया है। देखिए कैसे हमारे संविधान में संविधान निर्माताओं ने बहुत ही खूबसूरती से पहले भाग बनाए। कितने भाग हैं? 22 भाग। इसके बाद में उन्होंने अनुच्छेदों का निर्माण किया, तो अनुच्छेद कितने हैं? तीन सौ पंचानवे। इसके बाद में उन्होंने अनुसूचियों का निर्माण किया, तो उसके बाद में हम बात करें अनुसूची कितनी है हमारे यहाँ पर, आठ अनुसूची थी मूल संविधान में। तो उन्होंने इस प्रकार से निर्माण क्यों किया? देखिए, हम जनरल वे में मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूँ बिल्कुल ही बेसिक लेवल से। देखिए, आप जब आपने आज भी आप जब कोई बुक पढ़ते हैं, या हम बात करें सेवन्थ एट्थ नाइन्थ टेंथ में, जब भी हम कोई जो बुक पढ़ते हैं तो बुक में सबसे पहले क्या होता है, लेसन्स होते हैं, पाठ होते हैं। उसके बाद में उस पाठ में क्या होता है, विवरण होता है, और उस पाठ के एंड में क्या होता है, महत्वपूर्ण बिंदु, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो होते हैं वो इसी प्रकार से होता है ना। ये उल्टा सीधा क्यों नहीं होता है? आप विवरण को इधर ले लीजिए, पाठ इधर ले लीजिए, महत्वपूर्ण बिंदु ले लीजिए, क्योंकि इससे हमें पढ़ने में और समझने में सुविधा होती है, इसीलिए ये इसी फॉर्मेट में लिखा जाता है। यदि हम इसका जो फॉर्मेट चेंज कर दें तो हमें पढ़ने में, लिखने में और समझने में, तीनों में हमें दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, या मैं कहूँ हमें असुविधा होगी। तो देखिए, यहाँ पे भी पाठ यानी कि शीर्षक, हमारा जो लेसन होता है उसकी हेडिंग क्या है। इसी प्रकार हमारे 22 भाग हैं, तो 22 भागों में क्या बताया गया है, शीर्षक। इसी प्रकार हमारे संविधान के तीन सौ पंचानवे अनुच्छेदों में इस शीर्षक के अकॉर्डिंग क्या है, विवरण है। ठीक है, अब इसके अलावा जो भी चीज़ें बच जाती है या जो भी चीज़ें इसमें महत्वपूर्ण हैं उनको अलग से निकाल के कहाँ रखा गया है, अनुसूचियों में। यानी कि इंपॉर्टेंट पॉइंट्स या महत्व महत्वपूर्ण बिंदु कहाँ हैं, अनुसूचियों में। समझ में आया कि एक संविधान का सिस्टमेटिक फॉर्मेट से या संहिता के रूप में लिखा हुआ आवश्यक क्यों है। ठीक है, तो फटाफट आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम अगली बात करते हैं अलिखित संविधान की तरफ। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट, जल्दी कीजिए। ले लिया स्क्रीनशॉट। तो आइए हम आगे बढ़ते हैं। इसमें मैं इसको मिटा देता हूँ और यहाँ पे हमें कुछ महत्वपूर्ण जानकारी इसके अंदर हमें लिखनी है। देखिए, अब हम यहाँ बात करने वाले हैं कि संविधान का प्रथम, सॉरी, विश्व का प्रथम लिखित संविधान किस देश का है, एशिया का प्रथम लिखित संविधान किस देश का है, विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान वाला देश कौन सा है और विश्व का सबसे छोटा लिखित संविधान वाला देश कौन सा है। तो दोस्तों, यहाँ हम, मैंने आपको चार जो हैं इम्पोर्टेंट पॉइंट्स बताए, उनके ऊपर चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले सीधे फैक्ट्स हैं, हमें लिखना है विश्व का प्रथम लिखित संविधान वाला देश कौन सा है। तो आप सभी को ज्ञात होगा विश्व का प्रथम लिखित संविधान वाला देश कौन सा है दोस्तों, अमेरिका है। कौन सा है? अमेरिका। इसी के साथ हम आगे बात करेंगे कि एशिया का प्रथम लिखित संविधान वाला देश कौन सा है। एशिया का प्रथम लिखित संविधान वाला देश कौन सा है? एशिया का प्रथम लिखित संविधान वाला देश है दोस्तों जापान। आगे हम बात करते हैं कि विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान किसका है। विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान वाला देश कौन सा है?
कौन सा है दोस्तों? विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान वाला देश है भारत। जी हाँ, हमारा भारतीय संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। ठीक है, हमारे भारतीय संविधान में मैंने भी आपको बताया 22 भाग, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां थी मूल संविधान में। वर्तमान में कितने भाग हैं अभी हम चर्चा करेंगे आगे। देखिए <clears throat> इसके बाद में यहाँ पे विश्व का सबसे छोटा लिखित संविधान वाला देश, तो यहाँ हम बात करें दोस्तों तो विश्व का सबसे छोटा लिखित संविधान वाला देश अमेरिका है। यहाँ आप लोगों के कुछ लोगों के मन में डाउट्स आ रहे होंगे, सर गूगल जब हम सर्च करते हैं तो वहाँ पर मोनाको लिखा हुआ आता है। बिल्कुल सही है, गूगल पर यदि आप सर्च करते हैं तो विश्व का सबसे छोटा लिखित संविधान वाला देश आपको मोनाको मिलेगा। इसका एक रीज़न है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। देखिए, अगर यदि हम बात करें मोनाको की और हम बात करें अमेरिका की, तो आप खुद यहाँ विश्लेषण कर लेना, अमेरिका के संविधान में केवल कितने अनुच्छेद हैं? सात अनुच्छेद हैं। और मोनाको के संविधान में दस अध्याय और 97 आपके जो हैं अनुच्छेद हैं। कितने हैं? सत्तानवे अनुच्छेद हैं, 97। तो अब आप खुद देख लीजिए कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। अब आप कहेंगे सर ये क्या कंट्रोवर्सी है, ऐसा गूगल पर क्यों लिखा हुआ आता है? देखिए इसका एक कारण है, 2019 में हमारे यहाँ पर मोनाको के जो राष्ट्राध्यक्ष थे वो भारत की यात्रा पर आए थे, तो उनके और हमारे बीच में कुछ समझौते हुए थे, कुछ संधियाँ हुई थी। तो उस समय किसी तात्कालिक एग्ज़ाम में ये पूछ लिया गया था कि विश्व का सबसे छोटा लिखित संविधान कौन सा है, और वहाँ ऑप्शन में अमेरिका नहीं था, मोनाको था। तो लोगों ने क्या हुआ, मतलब उसका आंसर क्या था, मोनाको था उसमें राइट, क्योंकि अमेरिका था ही नहीं। बाकी जितने भी देश थे वो सभी क्या थे, बड़े लिखित संविधान वाले देश थे। तो इस कारण अब उसके बाद में जितने भी लोग थे सबने ये स्वीकार कर लिया कि विश्व का सबसे छोटा लिखित संविधान वाला देश कौन सा है, मोनाको। और देखो गूगल पर भी हम ही लोग तो जानकारी अपडेट करते हैं, तो स्वाभाविक सी बात है। तो अगर हम हम इंसान हैं, भूल हो सकती है, गलती हो सकती है, तो हमने वहाँ ये जानकारी अपडेट कर दी कि विश्व का सबसे छोटा लिखित संविधान वाला देश कौन सा है, मोनाको। तो आपको सर्च करेंगे तो यही मिलेगा। लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखना, अगर आपके एग्जाम में आता है अमेरिका ऑप्शन में है तो अमेरिका ही राइट आंसर होगा, नहीं है तो फिर मोनाको। मोनाको को एक, मोनाको देश की एक और विशेषता है जिसके बारे में हम बात करेंगे। मोनाको क्षेत्रफल की दृष्टि से, यानी कि एरिया वाइज, कैसे? क्षेत्रफल की दृष्टि से। वेटिकन सिटी के बाद, किसके बाद में? वेटिकन सिटी जो आपका देश है, दूसरा सबसे छोटा देश है, दूसरा सबसे छोटा देश है। तो ये हमारा ज्योग्राफी की दृष्टि से सबसे इम्पोर्टेंट सवाल बन जाता है कि विश्व का दूसरा सबसे छोटा देश कौन सा है? मोनाको। दोस्तों मोनाको एक यूरोपीय देश है, ठीक है। तो आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। मैं इसका तुरंत एक मिनट में रिवीजन करवा देता हूँ। लिखित संविधान ऐसा संविधान जो निर्धारित समय में संविधान सभा द्वारा संहिता के रूप में लिखा गया हो, लिखित संविधान कहलाता है। और विश्व का प्रथम लिखित संविधान वाला देश कौन सा है? अमेरिका। एशिया का प्रथम लिखित संविधान वाला देश कौन सा है? जापान। विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान वाला देश कौन सा है? भारत। विश्व का सबसे छोटा लिखित संविधान वाला देश कौन सा है? अमेरिका, ठीक है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का दूसरा सबसे छोटा देश कौन सा है? मोनाको। फटाफट आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे बात करेंगे अलिखित संविधान के बारे में। ले लिया आपने? चलो आइए शुरू करते हैं आगे हम अलिखित संविधान। कौन सा संविधान? अलिखित संविधान। नंबर दो, ऐसा संविधान जो संहिता के रूप में न लिखा गया हो बल्कि परंपरा व अभिसमियों पर आधारित हो, कैसा होगा? क्या कहलाएगा? अलिखित संविधान। ऐसा संविधान जो संहिता के रूप में न लिखा गया हो बल्कि परंपरा व अभिसमियों पर आधारित हो। इंपॉर्टेंट बात यहाँ ध्यान देने योग्य यही है कि संहिता के रूप में तो लिखा हुआ होना ही नहीं चाहिए, यानी कि क्रमबद्ध तरीके से सिस्टमेटिक फॉर्मेट में लिखा हुआ नहीं होना चाहिए, पहली ही शर्त यही है। नंबर दो, कैसा हो? परंपरा व अभिसमियों पर आधारित हो। आप कहेंगे सर ऐसा कैसे? आइए मैं एक और चीज़ लिख देता हूँ, यहाँ पे नोट डाल के आप लिखना ताकि आपको समझने में काफ़ी मदद मिलेगी। देखिए, <clears throat> अलिखित संविधान वाले देशों में उनके स्रोत लिखित होते हैं, स्रोत लिखित होते हैं। कंफ्यूज नहीं होना है, मैं इसको क्लियर करूंगा ये क्या है क्या नहीं है, ध्यान से देखिए। <clears throat> मैं कहना चाह रहा हूं कि अलिखित संविधान वाले देशों में उनके स्रोत लिखित होते हैं, यानी कि अब वो चीज़ है क्रमबद्ध तरीके से तो नहीं है, सिस्टमेटिक फॉर्मेट में तो लिखी हुई नहीं है, लेकिन टुकड़ों में तो लिखी हुई मिल सकती है ना। भाई कोई चीज़ है, एक इस किताब में है, एक किसी अन्य किताब में है, एक किसी अन्य किताब में है। हम जब भी हम तैयारी करते हैं, हम मार्केट से गाइड लेके आते हैं, तो उस गाइड में क्या होते हैं, सिस्टम से तरीके से सारा हमें पूरा का पूरा मैटर एक जगह मिल जाता है, इसलिए हम गाइड को प्रिपेयर करते हैं। वहीं हमसे अगर कोई पर्टिकुलर बुक्स परचेस करने के लिए कहे कि आप जैसे रीट की तैयारी कर रहे हैं कि साइकोलॉजी किसके लिए कराना, हिंदी किसके लिए करानी है, या इंग्लिश किसके लिए करानी है, संस्कृत की आंसर के लिए करानी है, हिस्ट्री की आंसर के लिए कराओ और ज्योग्राफी की आंसर के लिए कराओ, तो आप अलग-अलग गाइडें लेकर आओगे। लिखा हुआ तो है ना, लेकिन एक तो एक ही गाइड में पूरा मिल जाएगा और एक अलग-अलग होगा, तो वो क्या है, बिखरे हुए स्वरूप में आपको सारा मिलेगा। इसी प्रकार यहाँ जो संविधान है वो बिखरे हुए स्वरूप में मिलता है, संहिता के रूप में लिखा हुआ नहीं मिलता है। इसी कारण ये कैसा होता है, परंपरा व अभिसमियों पर आधारित होता है। एक उदाहरण के तौर पे हम समझेंगे, मान लीजिए पुराने ज़माने में किसी अपराध के लिए किसी दंड का प्रावधान था। सपोज कीजिए पुराने ज़माने में किसी व्यक्ति ने मर्डर कर दिया तो उसके लिए मृत्युदंड का प्रावधान था, तो आज भी वही प्रावधान लागू हैं। तो वो क्या में है, परंपरा। अब वर्तमान समय में उसमें कोई परिवर्तन करना है तो हमने संसद के माध्यम से, यहाँ लोकतांत्रिक सरकारें होती हैं, तो हमने संसद के माध्यम से या लोगों के माध्यम से जैसे भी हमने वर्तमान समय के अनुसार उस परंपरा को ढाल लिया। ठीक है, क्लियर है। देखिए मैं उदाहरण के तौर पे आपको बताता हूँ, जैसे हमारे यहाँ पर अशोक के शिलालेख मिले, तो पुराने ज़माने में अशोक का राज्य था, उस ये किससे मिला? अशोक के शिलालेख से। उसमें दंड का प्रावधान था, ठीक है, और आज उसी अपराध के लिए वही उसी दंड का प्रावधान हो तो वो क्या होगा? परंपरा पर आधारित। अभी समय, वर्तमान समय में अभी हमें इसी समय अगर हमें किसी कानून की आवश्यकता पड़ती है, किसी विषय पर हमें कानून बनाने की आवश्यकता है, तो वो क्या कहलाएगा? अभी समयों पर आधारित कानून। ठीक है, तो देखिए अलिखित संविधान वाले देशों की हम बात करें तो यहाँ पे हम उदाहरण के तौर पे देखेंगे, एग्जाम्पल के तौर पे देखेंगे कि अलिखित संविधान वाले देश कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले देखिए ब्रिटेन। जी हाँ, ब्रिटेन, जिस देश ने हमारे ऊपर इतने लंबे समय तक शासन किया, उसका संविधान लिखित नहीं है। इसके बाद में आपने एक छोटा सा देश है न्यूजीलैंड, जिसके बारे में आपने सुना होगा। फिर हम बात करें यहाँ पे आगे तो सऊदी अरब। फिर हम आगे बात करें तो मैं आपको बता दूँ और भी जो यूरोपीय देश हैं, यूरोपीय कंट्री हैं, बहुत सारे हैं जिनका लिखा हुआ संविधान नहीं है। और हमारा जो मित्र है इस समय इजराइल, मित्र राष्ट्र जिसे हम कह रहे हैं, बार बार मोदी जी जहाँ पर यात्रा के लिए जाते हैं, तो जो ये इजराइल है, इजराइल का संविधान भी अलिखित है। तो मुख्य रूप से आपको ये तीन चार जो हैं आपको यही याद रखने हैं। ठीक है दोस्तों, अब फटाफट इसका आप जो है स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम अगले वीडियो की तरफ या अगले टॉपिक के ऊपर हम चलेंगे, आगे हम बात करेंगे।